कश्मीर और हिमाचल प्रदेश में बर्फबारी की शुरुआत हो गई है। मौसम विभाग की माने तो आने वाले दिनों में पहाड़ों पर बर्फबारी और बारिश की गतिविधियाँ देखने को मिलेंगी। वहीं दिल्ली समेत पूरे उत्तर भारत में ठंड का सिलसिला जारी है। लोग इस कड़कड़ाती ठंड में खुद को बचाने के लिए अलाव जलाकर पूरा पूरा दिन बैठे नजर आ रहे हैं और इसी बीच मौसम विभाग की तरफ से ठंड को लेकर नया अपडेट भी जारी कर दिया गया है। तो आइए जानते हैं कि आईएमडी ने क्या जानकारी दी है।
दिसंबर और जनवरी के महीने में पहाड़ों पर बर्फ ही बर्फ नजर आती है, लेकिन इस सीजन में ऐसा देखने को नहीं मिला था। इस सीजन में पहाड़ों पर बर्फबारी देखने को नहीं मिली। इस कारण से पहाड़ों पर इस बार सैलानियों की भीड़ भी देखने को नहीं मिली थी। हालाँकि अब पहाड़ों पर मौसम ने करवट ले ली है। हिमाचल प्रदेश और कश्मीर के कई इलाकों में बर्फबारी देखने को मिली है। इस ताज़ा बर्फबारी से पहाड़ों का सूखा खत्म हुआ है। हिमाचल के जनजातीय जिला मनाली और लाहौल में लंबे इंतजार के बाद मौसम ने करवट ली है। मनाली सहित लाहौल की ऊँची चोटियों पर बर्फबारी हो रही है। अटल टनल के पास 26 जनवरी की सुबह बर्फ की सफेद चादर बिछी नजर आई। मनाली के ऊपर क्षेत्रों में हल्की बर्फबारी हो रही है। अटल टनल रोहतांग के आसपास एक इंच के करीब ताज़ा बर्फबारी दर्ज की गई है। फिलहाल लेह मनाली हाईवे पर आवाजाही रोकी गई है। मनाली के सोलांग नाला से आगे चार बाय चार वाहनों को ही जाने की अनुमति दी जा रही है। मौसम साफ होने के बाद ही बाकी वाहनों को आगे जाने की अनुमति दी जाएगी और इसी तरह लाहौल घाटी में बादल छाए हुए हैं। यहाँ पर ऊंचाई वाले इलाकों में बर्फबारी हुई है। मनाली के साथ साथ कश्मीर में भी बर्फबारी की गतिविधियाँ देखने को मिली है। घाटी के ऊँचे वाले इलाकों में हल्की बर्फबारी देखने को मिली है। जम्मू और कश्मीर के गुरेज में तुलैल घाटी पर भी बर्फबारी देखने को मिली। मौसम पूर्वानुमान मौसम पूर्वानुमान एजेंसी स्काईमेट की माने तो जनवरी के अंतिम चरण में पश्चिमी हिमालय के अधिकांश पहाड़ी राज्य अभी भी अच्छी बारिश और बर्फबारी का इंतजार कर रहे हैं। इन पहाड़ों पर पश्चिमी विक्षोभ की तीव्रता कम रही है, जिससे बारिश और कम बर्फबारी की खबरें सामने आ रही थी। हालाँकि अब मौसम बदल गया है। पूर्वानुमान की माने तो आने वाले दिनों में पहाड़ों पर अच्छी बारिश और बर्फबारी देखने को मिल सकती है।
27 जनवरी से शुरू होकर एक ताज़ा पश्चिमी विक्षोभ पश्चिमी हिमाचल की ओर बढ़ेगा। ये शक्तिशाली पश्चिमी विक्षोभ मध्यम बर्फबारी के साथ साथ कुछ इलाकों में भारी बारिश लेकर आएगा। हालाँकि बारिश के चलते पहाड़ों पर अब सूखा खत्म हो गया है। वहीं इस बर्फबारी का असर पूरे delhi ncr पर और पूरे सारे के सारे मैदानी राज्यों में भी देखने को मिल रहा है। दिल्ली का आज का अधिकतम तापमान देखें तो 18 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया है। वहीं न्यूनतम तापमान की बात करें तो ये 9 डिग्री तक पहुँच सकता है। वहीं हवा की गति 8 किलोमीटर प्रति घंटा रहेगी। अभी के लिए फिलहाल इतना ही। जल्द वापस आएँगे तमाम जानकारियों के साथ। बने रहिए inkhabar पर।